तो दोस्तों UP pieces के लिए आपकी तयारी काफे अच्छे से जा रही होगी आपकी परिशा भी दिदरे निकट आ रही है 12 जुन को इसकी परिशा में कोई बदला नहीं होगा इसके बारे में कुछ भी मत सोचेगा कि परिशा में जो डेट से उसमें कोई बदला होगा उसके बाद आपकी लेकपाल भरती की भी परिच्छा है 19 तारीक को 19 जून को तो समय काफी कम बचा हुआ है उमिद करता हूँ कि आप लोग अच्छे से द्यारी कर रहे होंगे कोई भी एक प्रैक्टिस सेट ले लिजेगा मार्केट से जो सही हो जिसमें तथी सही तरीकी से दिये गए हूँ तो उसको लगाते रहे है ये आपकी काफी हल्प करेगा तो आईए आज का टेस्ट देखते हैं सभी प्रस बहुत ही इंपॉर्टन है ध्यां से देखिए और देखे कि कितने प्रसों के उत्तर आप देपाते हैं पहला क्वेशन होगा जब भारत सुतंत्र हुआ उसमें कांग्रेस के अध्यक्ष कौन थे तो अगर आपने यहाँ पर गेस किया है कौन सा महात्मा गांधी तो गलत हो जाएगा जवाला नहरू भी नहीं थे सरदार पटेल भी नहीं थे सही जबाब है जेवी क्रिपलानी जेवी क्रिपलानी को कांग्रेस का जो 54 अध्यक्ष रहे थे याद रखना कि जब भारत सुतंत्र हुआ कांग्रेस के अध्यक्ष उसमें थे जेवी क्रिपलानी फिर अगला question है राष्ट्री कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था तो बात क्या हो रही है कि राष्ट्री कांग्रेस का अंतिम अधिवेशन की बात हो रही है अध्यक्ता की बात नहीं हो रही है सिर्वेक आ जा रहे है कि अंति मदिविशन जिसमें बाल गंगाधर तिलक ने भाग लिया था तो कोल्काता डाभिशन 1906, सूर्थाधिविशन 1907, फिर कोल्काता डाभिशन 1907, फिर अमृत्थ सर्क अदिविशन 1919 119 तो यह बताओ कि बाल गंगादर तिलक की डेथ कब हुई थी इनकी डेथ हुई थी एक अगस्त 1920 को तो लास्ट टाइम उन्होंने अम्रित सर अध्रिसर में पार्टिसिपेट किया था 1919 में ठीक हैं तो यह याद अखना फिर अगला कुश्चन है लाला लाजपतरा के राजन अधिक गुरू थे वो थे गैरी बालडी नहीं विविकानन्द नहीं दादा फाइन रोजी नहीं सही जबाब है मैजनी मैजनी कों थे मैजनी इटली के एक करांधिकारी थे और उनकी किताब और उनकी जीवन गासा को पढ़ने के बाद लाला लाजपतराय ने उनको अपना गुरू मान लिया था और उनकी एक किताब थी The Duties of Man का बाद में लाला लाजपतराय ने उर्दू में अनवाद भी किया था ये भी याद रखना फिर देखिए अगला कुश्चन क्या है कि कौन सा ग्रंथ ब्रामण वनिक की इस्तिति का वड़न करता है ब्रामण वनिक की इ इसने लिखा है सुद्रक की रचना है म्रिच कटिकम और इसमें जो नायक है नायक का नाम कहा है चारुदत्त तो चारुदत्त को ब्रामण वनिक बताया गया है और म्रिच कटिकम ये रचना है चौती सताब दीजवी की ये याद अखना आप रेसलम बुनकरों की स्रेणी का उलेख किस अविलेख में मिलता है रेसलम बुनकरों की स्रेणी का उलेख भीतरी अविलेख मंसौर अविलेख जूनागर अविलेख और प्रयाग प्रसस्ती अविलेख में सही आंसर है मंसौर अविलेख मंसौर अविलेख ये कहां पर सी थे वहां से मंत्सवर्ण चली गए थे और उसमें वो दस पुर के नाम से जाना जाता था फिर देखे अगला question क्या है कि सासक ने स्वयंग को अनूठा ब्रामण कहा है बहुत ही अच्छा प्रस्न है और इसको आप most important में भी रख सकते हैं अच्छा में आ सकता है किस सासक ने स्वयंग को अनुठा ब्रामण कहा है तो स already यह opposition क्या हो जाएगा गौत्मी पुत्र साथ का उत्खरन करवाया था और महाभारत की कथा का केंडर कुरु और पांचाल नामक राज्य थे तो सही असर क्या हो जाएगा देखो पहला भी सही है महाभारत की जो रचना है इसके बारे में थोड़ा सा विवाद भी देखने को आपको मिलेगा मतलब यह कि अगर आप राचीन जो साक्ष मिलते हैं उसके मताबिक यह माना जाता है कि महाभारत की जो रचना होई होगी वो 3500 इसापूर से लेकर 1200 इसापूर के मद्धिवी कहीं कहीं लिखी गई है लेकिन mostly लोग मानते हैं कि 200 इसापूर से लेकर 200 इस्वी के मद्धिवी होगी तो पहला कतन सही है पुर याइगा कि महाभारत के रशनाकार कौन है तो वेद व्यास को मना जाता है क्या मेक्थाम विशद्ध के दौरान आंदोलन जो भारत में लोगपरी हूए तो प्रफम विशुद्र कभ से कभ तक चलांथा 14-14 से लेकर 1918 तक हुआ और इसी धौरान होम रूल आंदोलन भी भारत में चल रहा था। होम रूल आंदोलन मुलक मुख्रूत तो थे, एक तो था, जो चला गया था किसके दौरा, बाल गंगा था तिलक के द्वारा, दूसरा चला गया था एनिबिशंद के दौरा, तो दोनों जो हमरूल आंदोलन थे इसमें पहले स्टार्ट किया गया था जो हमरूल आंदोलन वो बाल गंगाधर तिलक का था अप्रेल में स्टार्ट किया गया था बाल गंगाधर तिलक का हमरूल आंदोलन पुना में और उसके बाद सितंबर 1916 में स्टार्ट किया गया था जो हमरूल आंदूलन वो एनिबेशन का था एनिबेशन का जो हमरूल आंदूलन था वो मदरास में स्टार्ट किया गया था हमरूल सब्द आयरलेंड के एक ऐसे ही आंदूलन से लिया गया था इसका सभसे पले प्रयोग क्या था सियाम जी कृष्प बर्माने उनी विशन गोह जाता है तुटाटपर एसी इस्तिति से होता है जिसमें किसी देश का सासन वहां के अस्थाई नागरिकों के द्वारा चलाया जाता है फिर अगला कोश्चन है निमलिकित में कौन कांग्रेस रेडियो पर भारत छोड़ो आंदूलन की अवधी में नेमी तुरूब से कारेकरम प्रसारित करता था कौन तो देखो फ्रेंड्स इसका अंसर हो जाएगा आपसन बताओ जाए प्रकाश नारायंड सही है इसका रामनोहर लोहिया यानि की सही जवाब इसका आपसन सी है रामनोहर लोहिया ठीक है यह याद अगनाफ काफी अच्छा कोश्चन है यह फिर नेक्स कोश्चन है कि नाना तो सभी जवाब है तात्या टोपे यानि की आप्शन डी तो तात्या टोपे का जन्म कब हुआ था अठारा सु चोद्व में हुआ था एवला महराश्ट्र में वास्तिविक नाम था इनका राम चंद्र पांडूरंग राओ इनके पिता का नाम था पांडूरंग त्रेंबग भट माता का नाम रुकमडी भाई तात्या टोपे को सन 1857 के प्रत्थम सु तंतता संग्राम के अग्रणी बीडों में उच अस्थान प्राप्त है बहुजन समाज का संस्थापक कौन था बहुजन समाज का संस्थापक माना जाता है कि इसको मुकुंद्राव पाटिल को तो बिकल्ब भी यहाँ पर करेक्टर मुकुंद्राव पाटिल ने 1910 में अस्थापना की थी बहुजन समाज की दलितों को जो स्रवन जाती हो हैं उनके उत्पीडन से बचाने के लिए 1910 में 17 महारास्ट्रा में बहुजन समाज के स्थापना मुकुंद्राव पाटिल के द्वा द्वारा की गई थी यहाँ रखना यह कोश्चन कई बार रिपीट हो रहा है फिर अगला कोश्चन है किस भारती नेता ने खिलाफत आंदूलन का समर्थन नहीं किया था खिलाफत आंदूलन का समर्थन नहीं किया गया था किसके दोरा मदन मोहन मालवी जी की द्वारा तो बी यहाँ पर करेक्ट है तो देखो यहाँ पर खिलाफत अंदूलन चलाता हूं 1909 से लेकर 1924 थक सौकत अली और मुहमद अली अली भाईयों के द्वारा यह अंदूलन श्टार्ट किया गया था बिटिस सरकार के खिलाफ यह अंदूलन था इसमें कांग्रेस और मुस्लिम ली समाजवादी पार्टी का संयोजग कौन था पठना में 1934 में अकिल भारती कांग्रेस समाजवादी पार्टी का संयोजग माना जाता है कि इसको जवाला नेरू, मदन मोहन मालवी, आचार नरेंद्र देव, स्वामी सद्धानन्द तो देखो यहाँ पर जया प्रकास नाराय जहां प्रकास नारायन को पार्टी का महा सची उतरा आचार नरेंद्र देव को अध्यक सुना गया था इन जै प्रकास नारायन ठीक है तो जै प्रकास नारायन थोड़ा सा यहांपर option में नहीं था लेकिन यहीं इसका answer है फिर देखिए भारती राश्य कांग्रेश को निम्डिकित में से किस ने भीक मांगने वाली संस्ता कह दिया था लाड़फरिन ने कहा था कि कांग्रेस केवल एक सूक्षम अलफसंक्यक का प्रतित करता है अरविंदोगोस ने कहा कि कांग्रेस एक भीक मांगने वाला संस्तान है तीलेक ने कहा था कि कांग्रेस को भीक मांगने और अधिकारों का दावा करने के बीच अंतर करना चाहिए और वहीं पर बिपिज़ दरपाल ने कहा था कि कांग्रेस बुलबुले के साथ खेल रहा है तो ये सारे स्टेटमेंट्स काफी important हैं इनमें कोई भी एक स्टेटमेंट्स एक्जाम में आ सकता है फिर अगला कोश्य ने दादा भाई नोरोजी के बारे में विचार करें उन्होंने गुजरादी के प्रोफेसर के रूप में इनिवर्स्ट्री कालिज लंदन में काम किया था ये भी सही है मुंबई में मैला सिक्षा के नियू रखी थी और ब्रेटेन के हाउस और कामन्स में पहुंचने वाले भारत के दूसरे सक्स थे तो पहला कौन था तो पहले तो यही थे यानि कि यह स्टेटमेंट ही गलत है तो कि यहाँ पर याद रखना कि ब्रेटेन के हाउस और कामन्स में पहुंचने वाले दादा फाइन नौरोजी ना कोईवल भारत के बलकि एसिया के पहले व्यक्ति थे तो बहुत ही सांदार व्यक्ति थे तिनका रहा और इसी के साथ यह सेसन आप आज का समापत हो रहा है आपके लिए एक प्रस्ट में बहुत ही आसान सा बताना है आपको की काकोरी सणेंदर केस किस वर्स हुआ था उमीद करता हूँ इसका आंसर आप जरूर लिखेंगे क्यो आइड दे रेट इस्टडी विद ज्यान प्रकास और ज्वाइन कर लिजिएगा है वे ग्रेट डे जाहें